हमेशा तिल का तार बनाने वाली सम्मानित राष्ट्रीय और नामचीन मीडिया चैनलों को darbhanga में जोर का तमाचा लगा है। यह तमाचा उन्हें जिला प्रशासन की तरफ से मारा गया है। बिना तथ्य को समझे, जांचे और परखे मुद्दे को हवा देकर सस्ती टी आर पी बटोरने की कोशिश में कुछ बड़े मीडिया चैनलों ने darbhanga में सांप्रदायिक सौहार्द बिगाड़ने का जो प्रयास किया था, उस पर जिला प्रशासन ने समय लेते हुए संज्ञान लिया। खुद सदर डी एस पी अमित कुमार और एस डी ओ साहब ने प्रेस वार्ता कर नामचीन मीडिया चैनलों पर चलने वाली धर्म परिवर्तन वाली खबरों को सिरे से खारिज करते हुए उसे मात्र एक जमीनी विवाद बताया। लेकिन सवाल यह है कि आखिर ऐसी पत्रकारिता और ऐसे पत्रकारों पर कोई कार्रवाई क्यों नहीं होती है। सवाल तो उन पत्रकारों से भी है कि अपनी नहीं तो लोकतंत्र के चौथे स्तंभ का ही कोई लाज रख लिया होता। हम ऐसा क्यों कह रहे हैं, यह सवाल अब आपके जहन में उठ रहा होगा। तो हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं कि बीते दिन मुड़िया के एक जमीनी विवाद में जो वर्षों पुराना विवाद था, लगातार स्थानीय थाना और वरीय पदाधिकारियों को लेकर विक्की झा और उनकी मां गुहार लगा रही थी। लेकिन एक दिन अचानक विक्की ने जिलाधिकारी के यहां एक शिकायत लिखित रूप में दी, जिससे उसने गांव के मुस्लिम समुदाय पर जबरन धर्म परिवर्तन के लिए दबाव बनाने का आरोप लगाया। बस फिर क्या था, उधर जिलाधिकारी ने जांच के निर्देश दिए ही थे कि पत्रकार के रूप में बैठे जज और अदालत के रूप में बैठी मीडिया चैनलों ने आनन फानन में फैसला ही सुना दिया। वो तो धन्यवाद दीजिए जिला प्रशासन का कि समय रहते हुए मामले का खंडन कर दिया, नहीं तो सस्ती टी आर पी बटोरने के चक्कर में रहने वाले पत्रकारों ने तो समाज में आग लगाने के लिए तैयार ही बैठे थे।
सोशल मीडिया में अभी एक न्यूज़ darbhanga से रिलेटेड वायरल है कि यहाँ ज़बरदस्ती एक हिंदू के परिवारों का धर्म परिवर्तन कराने की कोशिश की जा रही है। राजधन देवी ने जिलाधिकारी महोदय को एक आवेदन दिया था, जिस पर जिलाधिकारी महोदय ने मुझे और एस डी पी ओ साहब को फ्राइडे को ही जांच करने का निर्देश दिया था। फ्राइडे नाइट को ही हम उस स्पॉट पे पहुंचे और हमने जांच किया। तो सबसे पहले मैं आपको ये आश्वस्त करना चाहता हूँ कि ये किसी भी तरीके से धर्म परिवर्तन का कोई केस नहीं है। ये दो परिवारों के बीच में बस ज़मीनी विवाद है। राजधन देवी जो हैं वो अपना घर बनाना चाहती हैं और पड़ोसी जो हैं वो भी अपना घर बनाना चाहते हैं। दोनों के बीचों में अंचल अधिकारी को बोल के सीमांचन कराया गया, लेकिन जब दोनों के ज़मीन का नापी हुई तो निकला कि दोनों के बीच में सरकारी ज़मीन है जो कि बीस फीट लंबी है। तो अंचलाधिकारी को ये निर्देश दिया गया कि आप उस ज़मीन को, जो सरकारी ज़मीन है, उसको नाप करके दोनों को बता दें, ताकि दोनों पार्टी अपने अपने ज़मीन में घर बनाएं और उस सरकारी ज़मीन को रास्ते की तरह उपयोग कर पाएँ। इसमें कहीं से भी कोई भी धर्म से रिलेटेड सौहार्द मतलब कोई चीज़ नहीं है। और आपके थ्रू मैं ये अपील करना चाहूँगा कि सौहार्दपूर्ण तरीके से शांति बनाए रखें। प्रशासन जो है हर वर्ग हर धर्म के लोगों के लिए हमें हमेशा सदैव तत्पर यहाँ पे खड़ा है और इस चीज़ को अब और ज़्यादा वायरल ना करें और इसका आपसे सहयोग होगा कि इसका खंडन करने में हमारी मदद करें। सर
सर, वो लड़का जो आरोप लगा रहा है क्या गलत लगा रहा था क्या?
लड़का जो है मैं कहूँगा एक तरीके से हाँ गलत आरोप ही लगा रहा है।
पिछले लेकिन वो दो वर्षों से उसके केस स्टडी को देखा गया है,
हाँ नहीं, उसको क्या है, जो मामला हम दोनों स्पॉट पे जाके समझे हैं तो उनका उसको क्या है कि जो ज़मीन है सरकारी उस साइड उसको खिड़की और दरवाज़ा खोलना है जाता है, जो विपक्षी पार्टी उसको खोलने नहीं दे रही है, तो उसी चीज़ के लिए वो बार बार शायद प्रशासन के पास आ रहा हो कि उसको दरवाज़ा और खिड़की खोलने में मदद की जाए। और हम आश्वस्त करते हैं कि वो सरकारी ज़मीन में अपना खिड़की दरवाज़ा खोल पाएगा और इसमें किसी भी तरीके से धर्म से रिलेटेड कोई चीज़ नहीं है, सिंपल एक ज़मीन विवाद है।
तो लगता है सर क्या कि वो अपने आप को अट्रैक्ट करने के लिए सारा मामला किया गया है, क्या कहेंगे?
इस पर मैं कैसे कह पाऊँ क्या है, बस इतना ही समझिए कि ज़मीनी विवाद है। अब कब से है, कितने दिनों से है, एग्जैक्टली नहीं पता है मुझे, बट हाँ इसका सॉल्यूशन कर दिया गया है, आगे कोई इस तरीके की दिक्कतें नहीं है।
इस लड़का के द्वारा कहीं आप
उसके आने जाने के भी रास्ते को भी बंद कर दिया गया क्या सर कुछ?
नहीं नहीं, उसके आने जाने का कोई रास्ता बंद नहीं, दस फीट का रास्ता है उसके घर के सामने से जो क्लियरली खुला हुआ है, ये उसके घर के उत्तर साइड में है।
सर।
तो इस पूरे मामले को लेकर क्या प्रशासन सिर्फ समझौते के तौर पर देख रहे हैं या फिर कोई एफ I R भी हुआ है?
नहीं, अभी कोई एफ I R नहीं हुआ है, पुराना एफ I R है उनका मारपीट का, वो पुराना एफ I R है। अभी सिर्फ हम लोग वहाँ पे स्पॉट पर देखने समझने गए थे और दोनों पक्ष को समझाने गए थे कि जो नियमानुकूल है वो आप कार्य करिए, सरकारी ज़मीन पे किसी तरीके का कोई अतिक्रमण नहीं।
फिलहाल जो डर है सर, क्या कोई उसको सुरक्षा का भी देखा जाएगा?
उसका एक आरोप था सर,
नहीं, कोई डर नहीं है उसको, नहीं तो वो कहीं भी हो सकता है, ऐसा सच्चाई है, मतलब वो माइनॉरिटी है तो माइनॉरिटी कहीं भी कोई भी हो सकता है, तो कोई इसको खतरा नहीं है उस प्रकार का।
क्योंकि अकेला फैमिली वो बताया जा रहा है, हिंदू है वहाँ पे, क्या ऐसा सच्चाई है?
उसका आरोप ये था सर कि दूसरे पक्ष ये बोल रहे हैं कि ज़मीन मुझे दे दो या तो यहाँ से चले जाओ।
जी नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, हम दोनों स्पॉट पे थे वहाँ पे एस डी पी साहब, ऐसा तो कुछ भी नहीं था कि ज़मीन हमें दे दो, वो बस मामला सरकारी ज़मीन में रास्ता खोलने का है, अब उसको जिस तरीके से तुल दिया जाए वो अलग बात है।
नहीं कराया गया है। जैसा बताया गया वो जनता दरबार में डी एम साहब के आया था, संयुक्त जांच के आदेश दिए गए, हम दोनों के द्वारा संयुक्त जांच की गई है। लगभग एक घंटे हम लोग स्पॉट पर थे, दोनों पक्ष के लोग आए थे, महिलाएं भी आई थी। उनके आसपास के उनकी बातों को सुन के आसपास के माहौल को देखकर ऐसा कुछ भी नहीं लगा कि कोई सांप्रदायिक या माइनॉरिटी वाला कोई इशू है। उन्होंने एक दूसरे के घर आना जाना, खाने पीने की बातें कही। उस लड़के के सामने बातें हो रही थी। राजधन देवी के पुत्र भी वहाँ था जो कंप्लेनेंट है मेन, विक्की जिसका नाम है।
विकी विकी विकी
और ऐसा नहीं कि वो मीडिया हाईलाइट के लिए कर रहा है, क्या कर रहा है, मंशा क्या है, ये हमारे जानकारी में नहीं है, लेकिन ये स्पष्ट है वहाँ जाकर देखकर, विवाद के बैकग्राउंड को देखकर कि आपसी विवाद है जिसका जड़ एक ज़मीनी विवाद है, दो तीन फीट की ज़मीन की लड़ाई है, गेट खोलने का विवाद है, खिड़की निकालने का विवाद है, और कोई ऐसा कोई मामला नहीं है जैसे वायरल किया जा रहा है।
ज़मीनी विवाद है।
पुलिस के ऊपर आरोप लगाया था कि जब भी जाते हैं बोलने के लिए दूसरे पक्ष का सपोर्ट करता है, हम लोगों को भाग के भगा देता है।
ये बिल्कुल बेबुनियाद और बेसलेस आरोप है। पुलिस की तरफ से आज भी उसकी सुरक्षा के लिए प्रयास किए जा रहे हैं। वहाँ पर चौकीदार की प्रतिनियुक्ति की गई है, प्रिवेंटिव एक्शंस लिए जा रहे हैं, एक सौ सात वगैरह कार्रवाई की जा रही है।
पुराने केसेस अगर कुछ है तो उनको देखा जाएगा, लेकिन ऐसी हमारी कोई जानकारी में कुछ ऐसा नहीं है।
सर वो लड़का डेढ़ साल से लगातार थाने का चक्कर लगा रहा है, कुछ तो मामला ऐसा बनता होगा और या कोई डर एहसास कोई समाया हो उस लड़के।
देखिए, ज़मीनी विवाद है, डर ऐसा कुछ नहीं है।
मेरे पास अभी आया एक वीक में, एक वीक के अंदर ने हम लोग उसका सीमांकन करा दिया, वो ज़मीन सरकारी है, ये श्योर हो गया अंचल अधिकारी की रिपोर्ट के अनुसार।
हाँ।
ये कंप्लीट रिपोर्ट कल हम लोग जिलाधिकारी महोदय को दे देंगे और जो भी नियत सत कार्रवाई होगी वो कार्रवाई की जाएगी पीस मेंटेन करने के लिए।
Audio Jungle.